नमस्ति किसान भाईयो आज बात करते हैं ओरेस की ओरेस जो आदामा कमपणी का फंगी साइड है आपने बायर कमपणी का फॉलिक्योर यूज किया होगा उसमें जो टेक्निकल आता है टेपेकुनोजल 25 परतिशद जो आपको इसी फ़म में मिलता है ब्रोड स्पेक्टरम फंगी साइड होने के बहुत सारे बिमारे के एक साथ जड़ से खतम करने के दाकत रखता है इसका जो काम करने का तरीका है इस सिस्टेमिटिक तरी से काम करता है ट्राजल ग्रूप का ये फंगी साइड है इसमें यूज करने के बाद रोग बिमारे आई तो भी हम इसके cover कर सकते हैं पूरी तरह से ना आई तो यह निके रोकाने से बिमार्यानी से पहले भी हम इसका इस्तमाल करके काफी एच्छे रिजल्ट ले सकते हैं इसमें phytotonic effect बोले तो spring के बाद छिटकाओ करने के बाद हरी भरी आपकी फसल दिखेगी जुड़ों का विकास अच्छा होगा ब्रांचे सचों की पतियों का विकास अच्छा होगा लंबे समय दक और जल्दी से हमारे फसल को यह बिमारों से चुटकारा देती है हम इसका sit treatment क के लिए यज़ कर सकते हैं और साथी साथ हम उसकी डर्चिंग या स्परिएंग भी कर सकते है बाद करते हैं हम इसका इस्तमाल फ्रोट रॉट राट यानकी फल शडण the powdery mści पावडरी मेल्डू में आता है अंगुरू में आता है अनार में आता하는 मुंकफली बेल रस्यों मिमारी यह यह झा उसके लिए बहुत अच्छी इसके हैं के रिजेट्ट में प्याज के दान हुग बर में हम स्प्रेंग छड़काओ कर सकते हैं दान की फसल में ब्लास्ट शेल प्लाइट इनके लिए बहुत ही शांदर निसके रिजल्ट है टेपिको नोजल की लेकिन बिमारे आने से पहले हमका इसका स्प्रेंग यान की छड़काओ करना है बहतर जड़ के लिए हम इसका इस्तमाल मिर्च, कपास, दान, गन्ना, स्याबिन, मुंखली, टमाटर, गोबी, बिंडी, कुलाब, अंगुर, अनार, गेगु, आधी फसलों में कर सकते हैं इसके डोस की बात करेंगे तो 250 मिली से 300 मिली परते एक घड का डोस है कम जयादा डोस कर सकते हैं बिमारे के सिट्वोशन पे किमत की बात करें चोछ को 250 BROWN मिली का प्याक, पास सो पचास या 400 तक मिलजाएगा कम ज़्यादा किमत हो सकते हैं ब्रान के नुसार हम इसके साथ इंसेक्टिसाइड या वाटर सुलिबर फर्टिलाजर या कोई भी पिजिया टॉनिक्स मिला कर स्प्रे कर सकते रेंट फार्षनेस की बाद करें तो तिन घंटे का रेंट फार्षनेस है अपने जैकिसान चैनल को धन्यवाद ठेंक्यू